हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में लूसेंट के एक हज़ार प्रश्नों की महत्वपूर्ण श्रृंखला है, जो पार्ट नंबर पाँच है। सभी एग्जाम में बार बार आए हुए प्रश्न हैं। तो यह तीन सौ इक्यावन से चार सौ पचास तक प्रश्न है। जीके जीएस लूसेंट प्रश्न है। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन बनी थी? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बनी थी। राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन किसके हाथ में था? राष्ट्रपति के हाथ में। बानवे संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा राष्ट्रपति शासन की छह माह की अवधि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया था? बारह माह। सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर राजवंशों में से किस एक का शासक था? नंद का। किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? अशोक। मठ, मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म। नागार्जुन कौन थे? बौद्ध दार्शनिक था। सिक्किम को राज्य का दर्जा कब दिया गया? 1975 में। भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए? उन्नीस सौ उनचास में। कारखाना अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता जब तक उसकी आयु कम से कम चौदह वर्ष न हो। संविधान के किस अनुच्छेद में शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया? अनुच्छेद तेईस और चौबीस में। देश की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? अन्ना चांडी। अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन? नीरजा भनोट। इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? आरती साहा। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला मदर टेरेसा। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? सुंदरवन डेल्टा। सबसे अधिक वनों वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश। सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा नदी। सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? मुंबई, महाराष्ट्र। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? नई दिल्ली। समान रूप से राज्यपाल का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। बागानी कृषि के तहत श्रीलंका में पहली बार किस फसल की खेती की गई? कॉफी की। सोपान कृषि कहाँ की की जाती है? पहाड़ों के ढलानों पर। झूम कृषि कहाँ की जाती है? उत्तर पूर्वी भारत में। कौन सा देश हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक रूस है?
किसे भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति माना जाता है? राजा राम मोहन राय को। भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? राजा राम मोहन राय। उन्नीसवीं सदी के महान पारसी समाज सुधारक कौन थे? बहरामी एम मालाबारी। धातु ऑक्साइड का स्वरूप कैसा होता है? क्षारीय होता है। सबसे अधिक तन्य धातु कौन सी है? गोल्ड। डिटर्जेंट पाउडर में कौन सा प्रमुख रसायन मौजूद होता है? Sodium carbonate. कौन सी गैस जल में घुलकर अम्लीय विलयन बनाती है? Carbon dioxide. हॉकी के जादूगर के नाम से किसे? मेजर ध्यानचंद को। उड़न परी के नाम से किसे जानते हैं? पीटी उषा को। रावलपिंडी एक्सप्रेस किसको बोला जाता है? शोएब अख्तर को। सुपर मॉम किसको कहते हैं? मैरी कॉम को। बीसीजी का टीका कितनी उम्र में लगाया जाता है? नवजात। प्लेग किससे फैलता है? जीवाणु से। मलेरिया मादा एनाफिलीज से फैलता है। इसकी खोज सबसे पहले किसने की थी? रोनाल्ड रास ने। राज्यसभा विघटित हो जाती है? कभी भी नहीं। संसद के किसी भी सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए? छह महीने के। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा है? रांची। अखिल भारतीय किसान सभा का सर्वप्रथम कहाँ आयोजित की गई? लखनऊ में। गडकरी विद्रोह का केंद्र था कोल्हापुर। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में कितने राज्य शामिल है? चार। भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान, कारखाने अथवा अन्य संकट में सेवा में लगाए जाने का प्रतिषेध किया गया है? चौदह वर्ष से कम। स्थायी सदन है राज्यसभा है। भारतीय संसद के कितने सदन है? दो। संसद का लोकप्रिय सदन है लोकसभा। भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख केंद्र है राष्ट्रपति है। किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? अशोक। सांची क्यों विख्यात है? सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप। महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? जांत्रिक। महावीर की माता त्रिशला। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, वाराणसी में। उत्तर प्रदेश के किस राज्य में होली के त्यौहार पर लठमार होली मनाई जाती है? गोकुल में।
बरसाना में। महाकुंभ कितने वर्षों के अंतराल में होता है? बारह वर्ष। असम का त्यौहार कौन सा है? बिहू। मुगलों ने नवरोज रखने के लिए नवरोज का त्यौहार कहाँ से लिया? तुर्कों से। वात्सल्य मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? बेंगलुरु में। बिहार का अद्वितीय त्यौहार कौन सा है? विनायक चतुर्थी। भारत का संविधान किसको मान्यता प्रदान करता है? धार्मिक एवं भाषाई अल्पसंख्यकों को। संविधान की प्रस्तावना को विधिक स्वरूप क्या है? यह लागू नहीं किया जा सकता है। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था? अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। चंगेज खान का मूल नाम तेमुचिन। फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित द्वारा उल सफा क्या था? एक खैराती अस्पताल। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ हुई? धत्ता में। जियो और जीने दो, महावीर स्वामी ने। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए? शेर। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ? दैमाबाद। कौन सा वह मूल आधार है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ? भारत शासन अधिनियम 1935 से। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रथम न्यायाधीश कौन बने थे? डॉक्टर नागेंद्र सिंह। भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? जयंती पटनायक। ओलंपिक बैडमिंटन में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला साइना नेहवाल। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कल्पना चावला। प्रथम महिला लेफ्टिनेंट जनरल कौन थी? पुनीत अरोड़ा। सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर। लुइस ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? चार जनवरी को। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? दस जनवरी को। विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? नौ दिसंबर 1946 को। संविधान सभा का दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा की तीसरी बैठक कब हुई? एक दिसंबर उन्नीस सौ तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। तिरंगे झंडे का निर्माण करता कौन है? पिंगली वेंकैया। गुरु घासीदास नेशनल पार्क कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ बानवे में। मोहिनीअट्टम कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? केरल का। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह सौ सत्तावन में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? इकतीस दिसंबर सोलह सौ। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ चौसठ में। भारतीय संविधान के जनक कौन है? Doctor B R Ambedkar. संविधान की मूल पत्रिका के लेखक कौन है? प्रेम बिहारी नारायण। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 21 में है। किस अनुच्छेद में कहा गया है कि स्त्री पुरुष समान कार्य के लिए समान वेतन होगा? अनुच्छेद उनतालीस में। शून्य काल में पूछे जाने वाले प्रश्नों की अधिकतम संख्या 20 है। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश फतिमा बीबी। बावनवां संविधान संशोधन किस कब किया गया? उन्नीस सौ छिहत्तर में। पहला संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में। दो सौ प्रश्न जो है समाप्त हो गए हैं। वन लाइनर प्रश्न है।